अगर आपको घर बैठे पढ़ाई करना थोड़ा बोरिंग लगता है तो आप ऑनलाइन फ्री Simulations, apps और games का यूज़ करते हुए अपनी पढ़ाई को ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हो। जैसे इस वक्त मैं ये PHET interactive simulations University of Colorado की वेबसाइट पर हूँ और यहाँ पर कई सारे सब्जेक्ट्स में कई सारी Simulations जो हैं वो अवेलेबल हैं, जो कि आपको पढ़ाई की जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको डीपली समझने में मदद करती हैं। इस वेबसाइट में आपको physics, chemistry, math, earth science और बायोलॉजी की कई सारी Simulations मिलेंगी, जिनको आप फिर ग्रेड लेवल से फ़िल्टर कर सकते हो, एलिमेंट्री स्कूल, मिडिल स्कूल। और ये जो Simulations हैं इनमें से कई सारी Simulations HTML5 पर बनी हैं। तो HTML5 पे बनने का मतलब है कि ये आपके मोबाइल फ़ोन पर भी चलेंगी एंड ऑफ कोर्स टैबलेट और PC पर तो चलेंगी ही। तो अभी हम Electronics के बारे में समझने की बात कर रहे हैं, तो इसके लिए मैं इस वेबसाइट में फ़िल्टर कर रहा हूँ केवल इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेट्स और सर्किट से रिलेटेड कितनी Simulations हैं। तो यहाँ पर ये सारी Simulations हैं जो कि हमारे को नॉट ओनली Electronics समझने में मदद करेंगी, ये Simulations में जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपके सिलेबस से भी रिलेटेड हैं, जो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। तो मैं सबसे पहले यहाँ जाकर जो सर्किट कंस्ट्रक्शन किट है, DC circuit construction kit, ये आपको दिखा रहा हूँ। खोलने के बाद आपके पास दो ऑप्शंस हैं, इंट्रोडक्शन या लैब। मैं इस वक्त सीधा लैब में जंप कर रहा हूँ। इस सिमुलेशन में जो लैब है हमारे पास, उसमें कई किस्म के यहाँ पर हमारे Electronics के कंपोनेंट हमारे पास हैं और हम उनको यूज़ करते हुए नॉट ओनली Circuits बना सकते हैं, हम अपनी Electronics की जो फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग है उसको भी डीपन कर सकते हैं। किसी भी सर्किट को बनाने के लिए सबसे पहले हमारे को एक एनर्जी का सोर्स चाहिए। तो मैं ये एक बैटरी लेकर आ रहा हूँ और हम फिर इस बैटरी से वायर्स कनेक्ट कर रहे हैं और हम एक बहुत सिंपल सर्किट बना रहे हैं जिसमें कि हम इस को जब हम कनेक्ट करते हैं तो हमारा, अगर हमारा सर्किट एक कंप्लीट हो जाता है, क्लोज्ड सर्किट बन जाता है, तो ये हमारा जो लाइट बल्ब है ये ग्लो करना शुरू कर देता है। तो इस डीसी लैब में एक तो आप बहुत सिंपल इस किस्म की एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हो कि कंडक्टर्स और इंसुलेटर्स क्या हैं। तो अगर मैं यहाँ पर इस सर्किट को ब्रेक करता हूँ और यहाँ पर फिर मैं नीचे से अलग अलग चीज़ें ट्राई करता हूँ तो हमें पता है कि वायर जब हम अटैच कर रहे हैं तब तक हमारा सर्किट कंप्लीट हो जा रहा है। पर अगर मैं फॉर एग्जांपल इस पेंसिल को यहाँ पे अटैच करता हूँ तो ये जो पेंसिल है, इसमें जो बल्ब है हमारा वो हल्का ग्लो कर रहा है। यानी कि इस पेंसिल में जो लेड अंदर लगा है वो कंडक्टर है। कंडक्टर का मतलब है जिसमें कि करंट पास हो जाता है, पर बहुत अच्छा कंडक्टर नहीं है। और इसी तरीके से अगर मैं ये पेंसिल को हटा के यहाँ पर ह्यूमन हैंड जोड़ता हूँ तो ह्यूमन हैंड में हम देखते हैं कि करंट जो है वो पास नहीं हो रहा है। एक्चुअली कोई भी जो मटेरियल है उसमें अगर हाई इनफ करंट हम पास करेंगे तो उसमें करंट पास होने लगता है। अभी जो है ये जो बैटरी है इसमें वोल्टेज काफ़ी कम है, इसलिए उसमें करंट पास नहीं हो रहा। और इवन अगर मैं 120 वोल्ट्स इसको कर रहा हूँ तब भी इसमें करंट नहीं पास हो रहा। पर अगर मैं इस बैटरी के बदले एक बहुत हाई वोल्टेज बैटरी लाता हूँ और इस बैटरी को का मैं वोल्टेज जो है वो बढ़ाता रहता हूँ, बढ़ाता रहता हूँ, तो अभी हम 27,000 वोल्ट्स सप्लाई कर रहे हैं, अब हम 41,000 वोल्ट सप्लाई कर रहे हैं। और आप देख रहे हो कि इंडीड इवन ह्यूमन स्किन में करंट जो है वो पास करता है। तो ये इंट्रोडक्शन के बाद हम स्पेसिफिकली Electronics पर चलते हैं। तो Electronics की फंडामेंटल कॉन्सेप्ट सीखने के लिए तो ये जो P H E T dot Colorado dot E D U website में Simulations हैं ये बहुत काम आती हैं। पर साथ ही आप Tinkercad dot com website पर जाकर जो आपकी फंडामेंटल नॉलेज बिल्ड हो रही है उसको यूज़ करते हुए आप कई सारे बहुत इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बना सकते हो, सिंपल से लेके कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स तक, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास कई सारे कई सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स अवेलेबल हैं। Not just electronic components available हैं, हमारे पास यहाँ पर माइक्रो कंट्रोलर्स अवेलेबल हैं। माइक्रो कंट्रोलर्स होते हैं छोटे कंप्यूटर्स जिनको हम यूज़ करते हुए और इनमें सेंसर्स लगाते हुए काफ़ी एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट्स जो हैं वो बना सकते हैं। केवल आपको दिखाने के लिए मैं एक सिंपल सा सर्किट बनाता हूँ। तो अगर मैं यहाँ जाके एक बैटरी ढूंढ रहा हूँ तो मैं यहाँ से लेट्स से एक 1.5 वोल्ट की बैटरी लेकर आ रहा हूँ और फिर मैं एक बल्ब लेकर आ रहा हूँ और इनको अगर हम अटैच करते हैं और अटैच करने के बाद अगर हम यहाँ पे स्टार्ट सिमुलेशन का बटन दबाते हैं तो ये हमारा सर्किट जो है ये कंप्लीट हो गया है और इसलिए हमारा बल्ब जो है वो ग्लो कर रहा है। अब इसी सर्किट को हम और कॉम्प्लिकेटेड बना सकते हैं। तो अगर मैं इसमें एक स्विच लेकर आता हूँ तो हम ये स्विच लाके हम ये टॉप राइट से इसको रोटेट कर सकते हैं या हम आर का बटन दबा के भी रोटेट कर सकते हैं। और अब मैं इस सर्किट में एक स्विच इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ।
तो मैं एक और वायर लाकर स्विच में दे रहा हूँ, बैटरी से पॉजिटिव वायर लाकर मैं उसको स्विच में कनेक्ट कर रहा हूँ और फिर जब मैं सिमुलेशन दबाता हूँ, जो हमारा स्विच है वो अब ऑन ऑफ हो जाता है जब हम उस पर क्लिक करते हैं। ये जो दो Simulations आपने देखी, सीबीएसई बोर्ड यानी एनसीईआरटी की क्लास टेंथ की बुक में जो इलेक्ट्रिसिटी का चैप्टर है उसकी की कॉन्सेप्ट से रिलेटेड हैं। तो इन वीडियोस में Electronics के इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बनाते हुए जो आपके सिलेबस में जो इलेक्ट्रिसिटी से रिलेटेड जो की कॉन्सेप्ट्स हैं, हम उनसे भी तालमेल बैठाते रहेंगे ताकि आप इन टॉपिक्स को ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से खुद से समझ पाओ। मेरी सजेशन रहेगी कि आप घर बैठे अगर अपनी पढ़ाई को और इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो तो ये PHET और Tinkercad जैसी वेबसाइट्स पर जाकर आप डिस्कवरी बेस्ड लर्निंग को फॉलो करो। डिस्कवरी बेस्ड लर्निंग का मतलब होता है कि आप प्रोजेक्ट्स बनाओ, यहाँ पर इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स करो और प्रोजेक्ट्स करते हुए अपने से सवाल पूछो। आप tinkercad.com में जाकर यहाँ पर Circuits चूज करके आप क्रिएट न्यू सर्किट करो और यहाँ पर बहुत ही सारे कंपोनेंट्स हैं, तो आप इन कंपोनेंट्स को यूज़ करके भी डिफरेंट टाइप के Circuits बनाओ। पर ज़रूरी बात यह है कि आप अपने से हमेशा ये सवाल पूछो कि यहाँ हो क्या रहा है। तो आप ऑब्जर्व करो, अपनी कोई हाइपोथेसिस बनाओ, यानी कि सोचो कि अगर मैं सर्किट ऐसे बनाता हूँ, दो बल्ब ऐसे जोड़ता हूँ तो वो ज़्यादा जलते हैं कि कम जलते हैं, अगर मैं किसी और तरीके से जोड़ूंगा तो क्या होता है, और अगर मैं सर्किट में मोटर, एलईडी, स्विच सबको जोड़ता हूँ तब क्या होता है। तो ऐसे जब आप सवाल करोगे तो आपकी क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा जो है वो जागती है और फिर आप जब अपनी क्यूरियोसिटी को सेटिस्फाई करने के लिए अपनी टेक्स्ट बुक पढ़ते हो या इस सीरीज में हम आगे वीडियोस जो बनाएंगे वो देखते हो, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगी। So have fun making circuits. Next video में हम वोल्टेज और करंट इन दोनों के बारे में ज़्यादा समझते हैं।